नमस्कार, मैं कृती धीर हापुण हल चल के साथ खबर है सम्मल के असमौलिक शेत्रुकी जहां स्वास्त विबाग की लापरवाही अब मरीजों की जान पर बन पड़ी है हट तब हुई जब ग्राम ओवरी स्थित सबीना नर्सिंग होम के डॉक्टर्स की लापरवाही के चलते नवजात बच्चे की आँख खोलने से पहले ही मौत हो गई आपको बता दे कि ठाना अस्मौलिक शेत्र की ग्राम चंद बार निवासी महिला को दिलिवरी पेन हुआ था और परिजन उन्हें पडोसी गाउं के निजी अस्पताल ले गए अस्पताल में डॉक्टरों ने महिला के इलाज में लापरवाही बरत दी जिसके चलते उनकी हालत काफी गंभीर हो गई हालत बिगरने पर आरोपी चिकितसक ने महिला को दूसरे अस्पताल रेफर कर दिया जिसके बाद परिजन महिला को लेकर जनपत अम्रोहा के जोया स्थित अस्पताल में ले गए जहां महिला ने एक मुरत बच्चे को जन्म दिया ऐसा होते ही परिजन वापस गाउं के अस्पताल पहुँचे और खूब हंगामा खड़ा किया हंगामा देख आरोपी मौके से फरार हो गया और इसी बीच सूचना पाकर ठाना पुलिस भी वहाँ पहुच गई परिजनों ने आरोपी जोला चाप डॉक्टर के खिलाफ पुलिस को तहरीर देकर कारवाई की मांग की है वहीं CMO डॉक्टर अमिता सिंग ने बताया कि सबीना नर्सिंग होम को सील कर दिया गया है इस मामले में आगे की कारवाई की जा रही है आईए जानते हैं कि पूरे मामले में जांच परताल कहां तक पहुची है जानते हैं किसी नर्सिंग होम है इतर असमाली ब्लॉक में वहां पर किसी प्रसव के पश्याद किसी नवजाज शिशू की मेर्टू का मामला संग्यान में आया तो हमारे जो नोडल क्वेक्स हैं उनको वहां बेजा गया और उनको वहां मौके पर कोई भी नहीं मिला अस्पटाल का करणचारी और उन्होंने उसको सीर कर लिया है इसको सीर तो वो राती हो गया था और वो उसके बाद अब उसमें अगेंस्ट एफ आई आप की जा रही है दन्यवाद ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहे हाप उधल सलके साथ झाल झाल